पंचांग के अनुसार वर्ष में कुल चौबीस एकादशी पड़ती है। इनमें से फाल्गुन माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि का अधिक महत्व है। इस एकादशी को रंगभरी एकादशी और आमलकी एकादशी के नाम से जाना जाता है। रंगभरी एकादशी के दिन भगवान विष्णु के संग भगवान शिव और माँ पार्वती की पूजा व्रत करने का विधान है। पंचांग के अनुसार रंगभरी एकादशी का प्रारंभ 20 मार्च को रात बारह बजकर इक्कीस मिनट से होगा और इसके अगले दिन यानी 21 मार्च को सुबह दो बजकर बाईस मिनट पर तिथि समाप्त होगी। मान्यता है कि रंगभरी एकादशी पर कुछ उपाय करने से साधक को विशेष फल प्राप्त होता है। आइए जानते हैं रंगभरी एकादशी के दिन किए जाने वाले उपायों के बारे में। प्रेमी जोड़ों के लिए रंगभरी एकादशी के दिन किए गए उपाय बेहद फलदायी होते हैं। इस दिन पति पत्नी या प्रेमी जोड़ा मिलकर विधि पूर्वक भगवान महादेव और माँ पार्वती की पूजा अर्चना करे। साथ ही उन्हें लाल रंग का गुलाल लगाए। मान्यता है कि इस उपाय को करने से पति पत्नी के बीच प्रेम बढ़ता है और रिश्ता मजबूत होता है। रंगभरी एकादशी के दिन श्रीहरि और माँ लक्ष्मी की विधि पूर्वक पूजा अर्चना करें। इस दौरान गुलाब जल में पीला चंदन और केसर मिलाकर तिलक लगाएं। माना जाता है कि इस कार्य को करने से साधक की सभी कामनाएं पूरी होती हैं। अगर आपके प्रेम संबंध में कोई बाधा आ रही है तो ऐसे में रंगभरी एकादशी के अवसर पर प्रेमी जोड़ा मिलकर भगवान भोलेनाथ और माँ पार्वती की पूजा करें और उन्हें विशेष चीज़ों का भोग लगाएं। ऐसा माना जाता है कि यह उपाय करने से प्रेम संबंध की बाधा दूर होती है। आमलकी एकादशी के दिन जगत के पालनहार भगवान विष्णु की पूजा के दौरान श्री विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें और आंवला अर्पित करें। मान्यता है कि ऐसा करने से इंसान को कर्ज की परेशानी से मुक्ति मिलती है और जीवन में सुख समृद्धि का आगमन होता है। तो ये थे कुछ उपाय। अब हम इस दिन भगवान विष्णु, माँ पार्वती और शिवजी की पूजा कैसे करें, आइए जानते हैं। रंगभरी एकादशी के दिन भगवान विष्णु संग भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा की जाती है। इस दिन पुष्य नक्षत्र बन रहा है, जिसके चलते यह व्रत और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जा रहा है।
सबसे पहले भगवान शिव का अभिषेक किया जाता है। इसके पश्चात माता पार्वती और भगवान शिव के समक्ष फल, फूल, अक्षत, भांग, धतूरा, बेलपत्र, गंगाजल और गाय का दूध चढ़ाया जाता है। माता पार्वती को इस दिन फल, इस दिन फूल, सिंदूर और श्रृंगार की सामग्री अर्पित की जाती है। इसके बाद माता पार्वती और भगवान शिव को गुलाल चढ़ाकर पूजा संपन्न की जाती है। भगवान विष्णु की पूजा हर एकादशी की पूजा की तरह ही होती है। पूजा में पीले रंग के वस्त्र पहनने का विशेष महत्व होता है। पूजा के बाद विष्णु मंत्रों का जाप किया जाता है और आरती करके पूजा संपन्न की जाती है। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको हमारा ये रंग भरी एकादशी यानी आमलकी एकादशी का विशेष आपको पसंद आए तो कृपया हमारे चैनल को एक लाइक और एक सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। धन्यवाद।